वेदा न लोका न सुरा न यज्ञ वर्णाश्रमौ नैव कुलं न जाति न धूम मार्गो न च दीप्ति मार्गो ब्रह्मैकरूपं परमार्थतत्त्वम्। ये अवधूत दत्तात्रेय भगवान, ये उनकी अनुभूति है, उन्हीं के जो उनकी निष्ठा है, जिस निष्ठा से अपना नीचे उतरते नहीं, उस अपनी निष्ठा का वर्णन है। भगवान भाष्यकार भगवान शंकराचार्य जी में और दत्तात्रेय जी में अगर जरा सा फर्क करना चाहो तो इतना फर्क है, भगवान भाष्यकार श्रोता के अनुसार अपने आप को नीचे उतार लाते हैं। जैसे कोई कुशल अध्यापक होता है तो कुशल अध्यापक उसकी अनुभूति अपनी है, उसका ज्ञान अपना है, अपनी निष्ठा अपनी है, लेकिन उसके क्लास में अगर उस धरातल के बच्चे नहीं हैं उसके अनुभव को, भले वो पीएचडी की क्लास का टीचर है, लेकिन किसी दिन उसको छोटी क्लास में भेज दिया गया पढ़ाने के लिए, तो अपने धरातल को नीचे ले आवेगा और अपने स्तर को नीचे ला करके बच्चों को पाठ पढ़ा करके आगे बढ़ाने की कोशिश, वो कुशल अध्यापक होगा कि जैसे साधक हैं, श्रोता हैं, उनके अनुसार हम अपने आप को और उनके अनुरूप हम बताएं। दूसरे प्रकार के जैसे संत लोग होते हैं, वो कहते हैं मैं अपने स्तर से नीचे उतरने के लिए तैयार ही नहीं हूँ, जो मेरी अनुभूति है, जो मेरी अपनी निष्ठा है, उससे नीचे मैं क्यों उतरूं। जिसको ज़रूरत हो, गर्ज हो, वो हमारे स्तर पे आवे, वो हमारे स्तर पर आकर के हमारी बात को हो समझे, इतना लायक बने, इतना योग्य बने।
अभी भी समझ लो, कुछ ऐसे कॉलेज हैं, वो कॉलेज आपको नहीं, वो कहता है आप अगर हमारे लायक होगे तो मैं लूँगा तुमको। उसका नाम हो गया अब प्रवेश परीक्षा, हमको ज़रूरत नहीं। और उसी कॉलेज में बहुत बड़ी बिल्डिंग होवे और कोई ना होवे, विद्यार्थी ना होवे, तो कहेगा चलो जो भी आ जावे सबको ले लूँगा, है ना। हम अपने स्तर को, तो जो ब्रह्मवेत्ता है, ब्रह्मनिष्ठ महापुरुष है, लगभग वो अपने स्तर से नीचे उतरने के लिए तैयार नहीं होते। हम लोग जैसे कह सकते हैं रमण महर्षि, हमारे तपोवन महाराज, दादा गुरुदेव, इस स्तर के जो महापुरुष हैं, बिल्कुल नहीं। आपको समझना है तो मेरी बात समझो। अष्टावक्र भगवान, अवधूत दत्तात्रेय भगवान, इस स्तर पे अपने आप को नीचे बिल्कुल नहीं उतारे। भगवान भाष्यकार, भगवान शंकराचार्य जी, उनकी करुणा यही है। भगवान शंकराचार्य जी हमारे कन्हाई समझ लो, हाँ, उनकी निष्ठा क्या है वो उसको समझने के लिए बहुत समय लगेगा, लेकिन जब उपदेश देना है तो चलो अर्जुन तू कर्म कर ले, इस तरीके से यज्ञ कर ले, इस तरीके से तू मेरा स्मरण करते हुए युद्ध कर ले, नीचे उतार लाते अपने आप को। भगवान भाष्यकार अगर उनकी निष्ठा को देखना हो तो एक प्रसंग है, उसका नाम है निर्वाण षटकम, लगभग सबको याद होगा। निर्वाण षटकम, छह श्लोक षटकम, जिस जिस स्तुति में छह श्लोक होते थे उसको हम षटकम कहते थे, षटकम। जिसमें आठ श्लोक होते थे उसको अष्टकम, हाँ, जैसे रुद्राष्टकम, हाँ नमामि, उसमें आठ श्लोक हैं इसलिए उसका नाम है रुद्राष्टकम। पांच श्लोक होंगे तो पंच श्लोक। अरे हनुमान चालीसा चालीस लाइन है, चालीस चौपाइयाँ हैं, उसमें चालीस चौपाई में है, इसलिए उसका नाम पड़ा हनुमान चालीसा, है ना। तो तो ऐसे ही उनका निर्वाण षटकम, निर्वाण पद की जो उपलब्धि हो गई उस स्तर पर हम क्या कहते हैं, हाँ, यहाँ का श्लोक से मिला सकते हो वहाँ पर। न पुण्यम न पापम न सौख्यम न दुखम न मंत्रो न तीर्थो हाँ, भोजनम नैव भोक्तं न भोक्ता चिदानंद रूपा शिवोहम शिवोहम। देखो वहाँ भी कहा न वेदा न यज्ञ, यहाँ भी है न वेदा न यज्ञ, मिल रहा है ना दोनों का अनुभव बिल्कुल ज्यों का त्यों। हाँ, लेकिन ये अपनी अनुभूति की बात है। तो बिल्कुल सरल भाषा में समझना कि दो तरह के संत हैं। एक संत हैं जो अपने अनुभव से कभी नीचे नहीं उतरते, उनके पास हमको उतनी योग्यता प्राप्त करके जाना होता है। दूसरे हैं जो साधक के मन के अनुसार उसके स्तर पे उतर करके सरल भाषा में स्टेप बाय स्टेप उसको आगे बढ़ाते हैं। ये दोनों प्रकार के संत हमेशा रहे हैं। अनुभूति क्या है? जब कभी चर्चा होती है, कोई बात बतानी होती है, तो दो धरातल से हम बात भी कर सकते हैं। दो धरातल से, एक धरातल है व्यवहार का और एक धरातल है परमार्थ का। इसको हम कहते हैं व्यवहारिक सत्ता और प्रातिभाषिक पारमार्थिक सत्ता। व्यवहारिक सत्ता और प्रातिभाषिक सत्ता को हम एक मानते हैं। ये जो तीन प्रकार की सत्ता का नाम लिया जाता है, कभी कभी सुना हो, हाँ, पारमार्थिक सत्ता, व्यवहारिक सत्ता और प्रतिभाषिक सत्ता। ये तीन प्रकार की सत्ता का तीन विभाग ये श्रीमद् रामानुजाचार्य जी ने किया। हमारे अद्वैत वेदांत का चिंतन नहीं है, ये श्री संप्रदाय का विशिष्ट अद्वैत का सिद्धांत है कि तीन प्रकार की सत्ता है, पारमार्थिक, व्यवहारिक और प्रातिभाषिक। नहीं नहीं क्लियर हो रहा है लगता है, है ना। जैसे जो घड़ा है, वही घड़े का दृष्टांत लेते हैं हम। जो घड़ा है वो घड़ा मिट्टी है, हाँ, मिट्टी से बना, जब बन गया तब भी मिट्टी है, जब टूट जाएगा तो भी मिट्टी होगा। तो उसकी पारमार्थिक सत्ता है मिट्टी, इसमें तो कोई संशय नहीं। घड़े की परमार्थ सत्ता है मिट्टी। लेकिन अगर हमको पानी भरना है या उसमें अनाज रखना है, दही मथना है, तो मैं मिट्टी के लोंदे में नहीं कर सकता ना, हमको घड़ा ही चाहिए ना। पानी भरना होगा तो मुझको घड़े का उपयोग करना पड़ेगा, मिट्टी के ढेले में मैं दही नहीं मथ सकता हूँ। तो वो जो घड़े की आकृति बन गई, भले आप उसको मिथ्या कहो, वाचारंभणम विकार, लेकिन उसकी व्यवहारिक सत्ता तो है ना भाई। सोना है पारमार्थिक सत्ता, लेकिन हार, कंगन, बाजूबंद, केयूर, ये सब क्या है? व्यवहारिक सत्ता। अब ये थोड़े है कि पांव वाला गहना मैं कान में पहनूं, कान वाला ये तो नहीं चलेगा ना। जिसका जहां व्यवहार में उपयोग है वही करेगा, इसका नाम है व्यवहारिक सत्ता। ठीक है, दो सत्ता, पारमार्थिक और व्यवहारिक। हम्म हम्म तीसरी सत्ता है, जब वो घड़ा बन गया, वो घड़ा बन गया तो उस कुम्हार ने सोचा इसको थोड़ा सजा दूं। तो कुम्हार ने उस पर गेरू चूना आदि लिया, रंग लिया और उस पर बेल बूटे फूल पत्तियां आदि बना दिया। जब उस पर ये बेल बूटे आदि बन गया तो घड़े ने कहना शुरू किया, मैं बहुत सुंदर हूं, मेरे सदृश और कौन है, मैं बहुत सुंदर हूं। हम लेकर के घड़ा आए, जब मैं लेकर के आया तो मैंने कहना शुरू कर दिया, ये मेरा घड़ा है, छूना मत, ये मेरा घटा है। हाँ, मम घटम अस्ति, मेरा घड़ा है। हाँ, बताओ मेरापन कहाँ है, दिखा सकते हो? हाँ, मेरापन कहाँ है? हाँ, ये प्रातिभाषिक सत्ता है। सुंदर कुरूप, अच्छा बुरा, मैं और मेरा, ये प्रातिभाषिक सत्ता है। क्योंकि व्यवहारिक सत्ता को मैं देख सकता हूं। हाँ भाई, व्यवहारिक सत्ता क्या है कि ये लोहा है, देखो, हाँ, पारमार्थिक सत्ता लोहा है, हाँ, पारमार्थिक सत्ता लोहा है। व्यवहारिक सत्ता ये माइक है, मैं इसको पकड़ सकता हूं, देख सकता हूं, छू सकता हूं, ये माइक है, व्यवहारिक सत्ता। लेकिन ये माइक मेरा है, मेरापन को दिखाओ आप। ये घर मेरा है, ये वृक्ष मेरा है, ये शरीर मेरा है, ये संपत्ति मेरी है, ये पत्नी मेरा, ये जितना मेरा मेरा का पना है वो आपके दिमाग में है ना, बाहर तो है नहीं। अच्छा, एक चीज नहीं समझ में समझ, एक चीज के अगर दस लोग दावेदार हो मैं, इसका मतलब वो जमीन का टुकड़ा विवादित है ना, संशयग्रस्त है। हाँ, इसका मतलब मुकदमा चलेगा, विवाद। हाँ <laughs> हाँ भाई, एक टुकड़ा जमीन का उसका दस दावेदार हो जावें, इसका मतलब वो किसका है, अब इस पर संशय हो गया ना। हाँ, आपके इस शरीर के कितने दावेदार हैं, अब अब हिसाब लगाओ। हाँ हाँ, शरीर, माता जी ने कहा ये मेरा पुत्र है, मैंने गर्भ में रखा नौ महीने तो उसको, मुझसे पैदा हुआ है, मुझको मत सिखा। हाँ, ये हम लोगों को सुनने को मिलता है। हाँ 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 हाँ। अच्छा, फिर पिताजी ने कहा नहीं नहीं मेरा है तू, हाँ, मैंने कमा करके पाला पोसा। मतलब ये शरीर पर एक दावा माँ का, एक दावा पिता का, ठीक है। तो तीसरी भी तो बैठी है घर के अंदर। हाँ, चुप रहो, ये मेरा है, मेरा पति है, वो कमा के लाया, दूसरा मत छूना। पत्नी कह रही मेरा। तब तक तीसरा जो कन्या है, बेटी ओ, बेटा ओ, भाई ओ, बहन ओ, नानी ओ, मौसी ओ, आपके शरीर के कितने दावेदार? और आगे चलो, आपके शरीर के तीन बड़े प्रबल दावेदार हैं, बहुत प्रबल। उनमें एक का नाम है हमारी पृथ्वी माँ, दूसरे का नाम है अग्नि देवता, तीसरे का नाम है कछुआ देवता।
खिलाओ पिलाओ, बढ़िया बढ़िया, मोटा ताजा करो, तो पृथ्वी माँ तैयार है, आएगा कभी ना कभी मेरे पास आएगा, माल बढ़िया है, आएगा। अगर महात्मा है, महात्मा है तो उसको भू समाधि दे देंगे, जमीन में दबा देंगे, तो पृथ्वी माँ बड़ी प्रसन्न, देखा आया ना मेरे पास। या दूसरा कोई महात्मा है जिसके पास कोई जमीन का टुकड़ा नहीं बेचारे के पास, तो बोले दस नंबर का घाट, हाँ, वहां पर कौन दावेदार हैं शरीर के? बड़े बड़े कछुआ जल में, जल समाधि। और आप लोगों के शरीर के दावेदार अग्नि देवता इंतजार कर रहे हैं, आवेगा मेरे पास। हाँ, कितने दावेदार हैं आपके शरीर के? कितने? हाँ, आप सोचो। और तुम कह रहे हो मेरा शरीर, हाँ, कित किसका है ये शरीर, किसका है? हाँ, अच्छा घर किसका है? एक ये हाल मेरा है, ये हाल, हाँ, अच्छा वाह बड़े ज्ञानी हो गए, सात दिन में ब्रह्मवेत्ता। हाँ अच्छा मेरा नहीं, लेके जाओ, अगर एक डब्बा उठाओ मैं बताऊं अभी। <laughs> तो अच्छा हाल मेरा है, बहुत बढ़िया। हाँ, फिर दूसरा जो चेला राम होंगे वो वो इन्हें कहेंगे मेरा है। हाँ हाँ हाँ, अरे जाओ, हाँ हाँ हाँ, अरे जाओ, हाँ। फिर और मैं कहूँ आगे, हाँ और कहूँ, अगर यहीं सामने से जब राजगीर निकलेगा ना, जिसने बनाया ना, तो कहेगा मेरा बनाया हुआ है। वो यही कहेगा मेरा बनाया हुआ है, देखो आश्रम। हाँ, मतलब वो कह रहा है मेरा बनाया। और जो इस कमरों में छिपकलियां घूम रही हैं वो क्या कह रही होंगी? हाँ, क्या उसका घर नहीं है? हाँ वो बिल्कुल। और जो जो इसमें चींटियां घूम रही होंगी, जो इसमें करोड़ों मच्छर घूम रहे हैं, हाँ केचुए घूम रहे हैं, हाँ हाँ, तुम कह रहे हो मेरा है, वो कहेगा मेरा है, वो कहेगा मेरा। एक चुटकुला सुना था बहुत पुराना कि एक घर के सारे जीव जंतुओं ने निमंत्रण किया, पार्टी, भंडारा पार्टी, सबको न्योता दिया, तो सारे न्योता में आ गए, एक छिपकली नहीं आई। सब ढूंढते ढूंढते छिपकली के पास गए, तुम आई नहीं निमंत्रण में? ओ छिपकली ने कहा मूर्ख लोग, तुम लोग समझते नहीं, तुम लोग नीचे पार्टी कर रहे थे, मैं छत को संभाले लटकी थी, अगर मैं आ जाती छत गिर जाता तो <laughs> हा? मैं कैसे आती? बोला अरे राम राम, बताओ कितने लोग हैं इसके दावेदार, चींटी, मच्छर, अरे वो, भूल जाओ किसका है। अगर पच्चीस दावेदार हो गए तो मतलब संशय हो गया ना, इस संशय हो गया कि किसका है। इसका मतलब हुआ कि ये जो मैं कहता हूँ ये चीज़ मेरी है, इसका नाम है प्रतिभासिक सत्ता। इसको हम कहते हैं प्रतिभासिक, माने जैसे आकाश का नीलापन जो दिखाई पड़ता है लेकिन वास्तव में होता नहीं, प्रतिभासिक सत्ता। ये घड़ा मेरा है, ये जमीन मेरी है, ये वस्तु मेरी, प्रति तो तीन सत्ता हो गई सब चीज में, पारमार्थिक, व्यवहारिक और प्रतिभासिक। ठीक है ना, समझ में आना चाहिए। हर चीज में ये तीनों सत्ता है। तो ये जो व्यवहारिक और प्रतिभासिक सत्ता है, इन दोनों को एक ही श्रेणी में रखा गया, बिल्कुल एक ही जैसे दोनों है, प्रातिभासिक और व्यवहारिक एक ही थैली के चट्टी बट्टे हैं। हाँ, क्योंकि वास्तव में दो ही स्थिति है, दो ही अवस्था होती है, एक ग्रहण की और एक अग्रहण की। किसी को शुक्रताल का साधना शिविर याद होगा तो हाँ, एक ग्रहण की स्थिति और एक अग्रहण। नहीं याद आ रहा? नहीं याद आ रहा शुक्र? हाँ हाँ, तो वहाँ एक ग्रहण की स्थिति और एक अग्रहण। तो जागृत और स्वप्न दोनों ग्रहण की अवस्था है और सुषुप्ति है ना, तो दो ही अवस्था है। तो एक अवस्था अग्रहण की है, एक ग्रहण की। तो ये प्रातिभासिक और व्यवहारिक दोनों हो गया ग्रहण की अवस्था में। तो एक ही कोट रामानुजाचार्य ने तीन विभाग करके समझाया, समझने में बड़ा आसान है, समझने में हमको आसानी लग जाती है, इसलिए अच्छी बात है। तो ये जो आचार्य लोग जब चर्चा करते हैं तो ये वस्तु को दो कोटि में विभाजित कर लेते हैं, एक उसके व्यवहार के धरातल पर और दूसरा उसके परमार्थ के। हाँ, बिल्कुल अच्छी। हाँ, परमार्थ की दृष्टि से मिट्टी है, लेकिन पानी भरने के लिए हमको घड़े का उपयोग करना पड़ेगा। बहुत ध्यान से समझना। तो जब व्यवहार की चर्चा करते हैं तो परमार्थ को उसमें मत घुसा दो, और जब परमार्थ की चर्चा करते हैं तो व्यवहार को उसमें मत चिपका दो। नहीं समझे? हाँ भाई, जैसे अब खाने का समय आया, खाने के समय में आया तो जो कच्चा वेदांती होता है, जरा सा कहीं से सुन सुना लिया है, कौन खाता है, कौन मरता है, कौन आता है, आत्मा अजर अमर, आत्मा को कोई भूख प्यास। वाह वाह वेदांती, ये कच्चा वेदांती है, कच्चा वेदांती, अभी इसने समझा नहीं। हाँ भाई, व्यवहार की बात आ गई ना, व्यवहार की बात आ गई। जब व्यवहार की बात आ गई तो आप परमार्थ की बात क्यों कर रहे हो? इस समय व्यवहार को समझो।
हाँ भैया जरा सा समझो, परमार्थ की दृष्टि से थोड़ी देर के लिए समझ लो, मैं महात्मा हूँ, मैं महात्मा हूँ, लेकिन जब मैं गाड़ी पर चलाने के लिए बैठ गया ना, हाँ, तो वो पुलिस वाला कहता है साइड लगाओ महाराज, ए ड्राइवर साइड लगाओ, लगा लेता हूँ साइड में। उस समय मैं कौन हो गया आप? हाँ, ड्राइवर। कई घटनाएं हुई, दो तीन बार हुआ हमको, दो तीन बार हुआ, हाँ कई बार हुआ। पीछे की सीट पर श्रुति जी बैठी थी, आगे कौन विनोद ब्रह्मचारी विद्यार्थी था, विनोद बैठा था, मैं गाड़ी चला रहा था, हाँ, और देहरादून जा रहे थे और रास्ते में टोल टैक्स वाला मिला। जैसे डंडा गिराया तो मैंने कहा वो मंडलेश्वर जी पीछे बैठे हैं, मैं तो ड्राइवर हूँ। वो समझ गया, सही कह रहे मंडलेश्वर जी को लाओ, हाँ वो बिल्कुल समझ गया। उस समय दिया था फिर शायद दस रुपया, कई बार हुआ। अब हमने कह दिया कि अब उस समय अगर मैं गाड़ी चला रहा हूं तो मैं ड्राइवर हूं, ठीक है ड्राइवर। उस समय आप बिल्कुल, अब उस समय परमार्थ का चिंतन करो, ना कोई रास्ता है, ना कोई नाम रूपकार है, ना कोई कर्ता चलाने वाला है, अहम ब्रह्मास्मि, आंख बंद कर लो। <laughs>
साकारमृतम साकारमृतम।
हाँ हाँ, तुम ही कहते हो गाड़ी निर्जीव है, उसने बताया कि मैं जीवात्मा हूँ, समझ में आया जब सड़क पर खड़े हुए तो। <laughs> हाँ हाँ, तो अब समझो आप, अब वो मतलब व्यवहार अपनी जगह पर और परमार्थ अपनी जगह। अच्छा, जब परमार्थ की चिंतन करें हम, सत्य की जब खोज करते हैं, जैसे लैब में जाओ तो सत्य की खोज कर रहे हैं हम, हाँ, जब परमार्थ की चर्चा करें तो आप लोग क्या कहते हो? जब हम कहते हैं अपनी आत्मा को जानो तो तुरंत आप लोगों का मन कहेगा काम तो करना ही पड़ेगा ना, हाँ, दुनियादारी तो निभानी पड़ेगी। अब क्या हुआ, हम चिंतन करना चाह रहे हैं परमार्थ की, जा रहे हैं लैब में, और आप व्यवहार वाले को पकड़ के घुस रहे हो। हाँ, दोनों को अलग अलग करके समझो। तो दो दृष्टि है, एक दृष्टि है कि सूर्य प्रकाशित करता है, सूर्य हमको प्रकाश देता है, इसमें कोई संदेह संशय तो नहीं है, सूर्य देवता की कृपा से हमको प्रकाश मिलता है। लेकिन सूर्य देवता के पास चले जाओ पूछने के लिए, कभी आपने कमल को खिलाया, चिड़िया को चहकाया, आपने हमको प्रकाश दिया, करोड़ों करोड़ों आपको धन्यवाद सूर्य देवता। तो सूर्य देवता कहेंगे मैंने तो कुछ किया ही नहीं, मैं तो अपनी महिमा में स्थित हूं, अपने स्वरूप में स्थित हूं। हाँ, फूल सुगंध देता है, क्या बात है, फूल सुगंध देता है। <laughs> फूल अपनी महिमा में विराजमान है, अपनी महिमा में विराजमान है। हाँ, वो दे नहीं रहा किसी को सुगंध, उसके पास से जो गुजरता है सुगंधित तो हो जाता है, देता थोड़े है। तो एक व्यवहार की दृष्टि से मैं कहता हूं फूल ने सुगंध बिखेर दिया, और तत्व की दृष्टि से जब विचार करेंगे तो हम कहेंगे फूल अपने स्वरूप में ही स्थित है। हाँ, बड़े उल्टे सीधे बात बोलते हैं आप लोग महाराज दुनिया में, बहुत, जिसका कोई मतलब नहीं। कहाँ गए थे? बोले हवा खाने। हाँ, यही शब्द प्रयोग करते हैं ना। हाँ, आप लोग बैठो, मैं थोड़ा हवा खा के आता हूँ। हाँ, सही शब्द है। हाँ, सही है, हवा खाने। हाँ, चलो इंडिया इंडिया गेट घूम के आए, हवा खा के आए। हाँ, सब वहाँ हवा खाने जाते हैं, शाम को पूरा मेला लगता है, भगवान ना करे संडे हो वही। हाँ, सैटरडे संडे वहाँ गैस सिलेंडर लेके आते, मैंने देखा वहाँ गैस सिलेंडर लेके आए, फिर क्या कर रहे हो? हवा खाने आए। हवा खाया नहीं जाता, हवा खाया नहीं जाता, ज़्यादा से ज़्यादा श्वास ले सकते हो इतना कहो, लेकिन हवा खाना तो बात नहीं। ऐसे उल्टे सीधे तमाम तरह के बात करते हो, बहुत तरह के, एक दो नहीं, हाँ, बहुत तरह की। तो व्यवहार को परमार्थ से बिल्कुल अलग अलग दोनों को समझो, वो परमहंस होगा जो अलग अलग समझ जाएगा। हाँ, ये व्यवहार का स्तर है और ये परमार्थ का स्तर है, कभी मिक्स मत करना, वही गड़बड़ी हो जाता है जब आप व्यवहार को परमार्थ वाले चिंतन में जोड़ देते हो और परमार्थ का व्यवहार है, दोनों के एक दूसरे में गड्ढ मड्ड कर देते हो। जब इसकी बात हो रही तो उधर अपना पेंडुलम घूम गया घड़ी का, उधर तो उधर, मतलब हम कुछ करें ना, बस पलायनवादी, परमार्थ परमार्थ व्यवहार। अब यहां पर जैसे सूर्य के पास पहुंच गए और सूर्य देवता से हम पूछ रहे हैं कि बताओ आपने कितनी दुनिया को प्रकाश दिया। सूर्य देवता कहेंगे पागल, मेरी नज़र में तो कोई दुनिया ही नहीं है। हाँ, उनकी नज़र में तो कोई दुनिया नहीं। तो वही कहते वेदा न लोका न सुरा न यज्ञ। हाँ, अब जैसे उस परमार्थ परमार्थ दृष्टि से मैं हमेशा कह रहा हूं, परमार्थ दृष्टि से, हाँ, एक का चुटकुला है, थोड़ा कठिन है, वेद और यज्ञ का आ गया सब, इसीलिए कहना पड़ रहा है। हाँ, एक चुटकुला है कि एक बार प्रजापति के पास, ब्रह्मा जी के पास शिकायत लेकर के पहुंच गई निशा देवी। ए आपका सूर्य हमारे पीछे पड़ा हुआ है, उसको रोक लो।
प्रजापति ने सम्मन भेज दिया। सम्मन होता है कि वारंट, वारंट भेज दिया, सूर्य देवता हाजिर हो। सूर्य देवता आए तो सूर्य देवता से कहा क्यों निशा देवी के पीछे क्यों पड़े हो? हाँ, उसने शिकायत किया है। सूर्य देवता ने कहा कौन सी निशा, कहाँ के निशा? बोला ही बोला ही मैं माफी मांग लेता हूँ अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो, मैं क्षमा मांग लेता हूँ अगर मुझसे कोई भूल हो गई हो तो। बुलाओ। ब्रह्मा जी ने कहा बुलाओ निशा देवी को। निशा देवी ने कहा जब तक वो खड़ा रहेगा वहां नहीं आऊंगी। <laughs> मतलब उसके सामने मैं जा ही नहीं सकती ना। सूर्य की दृष्टि से तो कोई निशा नाम की चीज है, है ही नहीं। तत्व की दृष्टि से देखो, हाँ, व्यवहार की दृष्टि में जब आप इस जगत में आ गए तो रात्रि भी है और दिन भी है। हाँ, क्या उठो लाल अब आंखें खोलो, पानी लाई हूं मुंह धो लो। अब आजकल नहीं पढ़ाया जाता होगा, हम लोगों को याद है। हाँ, उठो लाल अब पुराना हो गया या वो बचपन का अभी तक याद है। उठो लाल अब आंखें खोलो पानी लाई हूँ, बस इतना याद है, नीचे की लाइन वो नहीं याद है।
बीती रात तो
वाह वाह, देखा देखा बीती रात, देखा सबको याद है ना। रात बीत गई, सूर्य देवता उदित हो गए। हाँ देखो, हाँ
उनके ऊपर भंवरे झूले।
तो इसलिए महाराज व्यवहार में रात्रि भी है और दिन। हाँ, अब देखो एक बात और, दो बातें हमारे वेद भगवान में है, शास्त्र में लिखा है कि सूर्योदय के समय स्नान करके तैयार होकर के सूर्योदय के समय पर सूर्य देवता को एक लोटा जल चढ़ाओ। उनके बारह नाम प्रसिद्ध हैं, बारह नाम प्रसिद्ध हैं, और उनका नाम लेकर के सूर्य देवता को जल चढ़ाते हो आपकी बुद्धि तेज हो जाएगी। और सूर्य भगवान की स्तुति में बहुत प्रसंग हैं। हाँ, यहाँ तक है जहाँ से सूर्य उदित होता है, जहाँ अस्त होता है, ऐसे शब्द हैं। हाँ, क्या सच में सूर्योदय होता है? हाँ, ये वेद में भी है, ये मत कहना साइंस वालों ने बताया, हम, हम लोग तो साइंस के पीछे ना जाने कहाँ। वेद में है, श्रुति में है, कभी मौका आएगा तो पढ़ लेने को मिल जाएगा, बृहदारण्यक श्रुति में है। हाँ, क्यों वो कहता है हमारे हम मैं उस स्तर पे हूँ, मैं वहां पर हूँ जहां सूर्य कभी उदय और अस्त होता ही नहीं। सूर्य कभी ना उदित होता है और ना अस्त। अब ये परमार्थ है ना, ये परमार्थ है कि सूर्य ना उदित होता है और ना अस्त होता है, कभी सूर्य उदित नहीं। हाँ, व्यवहार क्या है कि जब सूर्य उदय होवे तो एक लोटा हम चढ़। देखो दोनों को दोनों को मिला मत देना। अब अब बहुत बड़े साइंटिस्ट हो गए, जल चढ़ाओ, कौन किसको चढ़ावे, कहाँ सूर्य उदय होता है ना समझ लो। बोले नहीं, दोनों का अपना अलग है।
क्या और और दृष्टांत दूं क्या? हाँ, परमार्थ की दृष्टि से अगर, चलो परमार्थ पूरा तरह से ना कहो, वैज्ञानिक की दृष्टि से अगर विचार करो तो पृथ्वी गोल है, है ना? पृथ्वी गोल है, अंडाकार। चलो अपने अंश पर इतने डिग्री झुक, तेईस तेईस अंश, साढ़े तेईस, हाँ हाँ साढ़े तैंतीस, तैंतीस पॉइंट ट्वेंटी थ्री हम सुने थे, ट्वेंटी थ्री की थर्टी थ्री,
Twenty three twenty three degree है।
तेईस अंश कर्क रेखा है गुरुदेव।
अच्छा कर्क रेखा है। अच्छा चलो, अब हम जिंदगी भर ये पढ़े थे, वो प्रिंसिपल साहब ग्लोब रख करके घुमाया करते थे, पृथ्वी गोल है, सीधा सीधा, हाँ पृथ्वी गोल है, ए चलो इतना पढ़ा हमने। हाँ, जब जमीन खरीदते हो तो गोल खरीदते हो कि चौकोर वर्गाकार? हाँ, इंच टेप लेके जब नापना शुरू किया हमने सौ गज, हम्म तो गोल मान करके व्यवहार करते हो कि <laughs> चपटी? <laughs> अब देखो दोनों का बिल्कुल दोनों को मिलाना मत। हाँ, जब जमीन हम खरीदेंगे तो उस समय जमीन को चपटी में मान रहा हूं। हाँ, हमारा प्लाट वर्गाकार होना चाहिए, हमारा प्लाट आयताकार होना चाहिए। आगे ज़्यादा चौड़ा होगा, पीछे कम चौड़ा होगा, तो मैं कहूँगा सिंहमुखी हो गया, ठीक नहीं है, ये खा जाएगा तुमको जैसे शेर खा जाता है। हाँ, तो फिर कैसे होना चाहिए? बोले आगे पतला होना चाहिए, पीछे चौड़ा होना चाहिए। तो ये कैसा है? बोले गोमुखी है, जैसे गाय दूध देती है। हाँ महाराज, गाय का सबसे बढ़िया यही है कि गाय का आगे का हिस्सा कम होगा, पीछे भारी। जिसका गाय का पीछे का हिस्सा भारी होता है ज़्यादा दूध देती है, खाती कम है दूध ज़्यादा देती। गोमुखी होना चाहिए। अब लोग, हाँ, लेकिन हमने जब प्लाट लिया, नापा, तो हमने उसको ऐसा समझ के नापा ना, गोल समझ के थोड़े। हाँ, अब दोनों दोनों ज्ञान आपके भीतर है, हाँ, ये भी और वो भी। तो अब आप यहाँ दोनों को मिक्स नहीं करोगे। हाँ, वो वैज्ञानिक ने बताया कि पृथ्वी गोल होती है, ठीक है, बस आत्मा वाली परमात्मा वाली बात, परमात्मा सब में है। कहाँ रहते हैं? कण कण में रहते हैं। ये परमार्थ की बात है, बोलने की बात नहीं। ये व्यवहार अपनी जगह और परमार्थ अपनी। ये परमार्थ की दृष्टि से कह रहे हैं, वो तत्ववेत्ता कह रहा है, जो तत्वज्ञानी हो गया। हमारे लिए नहीं है ये श्लोक, ये श्लोक हमारे लिए नहीं है फिलहाल। हमको तो अभी वेद की बात माननी है, यज्ञ करना है, तीर्थ करना है, सब करना। जब तक जीव है, कर्ता भोक्ता अहम भाव है, मैं करने, तब तक ये श्लोक हमारे। वेदा न लोका, जब वहां पहुंच गए तब श्रुति भगवती कहेंगे तत्र वेदा वेदा भवती।
वहां पर कोई वेद नहीं। वेद सब हमको जीवन जीने की कला सिखाते हैं, हमारा परलोक सुधारते हैं। हाँ, और जब सुधर गया, पहुंच गए तो ना लोका, कोई लोक ओक नहीं, चौदह लोक ये सब का सब व्यवहार में है। तत्व की दृष्टि से तो कोई लोक नहीं, एक अपना आत्मा है। ना सुरा, कौन देवता कौन दैत्य, ये भेद ही बुद्धि तो अज्ञान है जो भेद बना रहे हो। वास्तव में तो देवता भी आत्मा और दैत्य भी आत्मा। ना यज्ञ, कोई यज्ञ नहीं। वर्णाश्रम, ना कोई वर्ण ना कोई आश्रम। वर्ण कहते हैं चार भेद बांटा गया, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, ये वर्ण है। आश्रम कहते हैं ब्रह्मचर्य गृहस्थ वानप्रस्थ और संन्यास। वर्णाश्रमों न कुलम न जाति, ना कुल है ना कोई जाति है, कुछ नहीं। फिर आप कौन हो? मैं तो आत्मा हूं। अरे मरने के बाद जाओगे तुम ना उत्तरायण के दक्षिणायन से, कौन से रास्ते से जाओगे? बोले जाने वाला तो जीव होता है, मैं तो जीव ही नहीं, मैं तो आत्मा हूं। आना जाना किसका? बोले सूक्ष्म शरीर का, अज्ञान वाले जीव का। वही जाता है, वही बैतरणी पार करेगा, वही फल भोगेगा। ठीक है, हजारों करोड़ युग तक वो समाप्त नहीं होगा जब तक उसका अज्ञान रहेगा। किसका? जीव। मैं तो जान गया कि मैं तो आत्मा हूं, तो आत्मा कहीं जाती नहीं। आत्मा को अगर आत्मा समझ गए तो कहीं एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए जगह तो चाहिए ना, कोई चीज को गिरने के लिए जगह तो चाहिए ना। हाँ, जो वस्तु देश काल वस्तु से परिच्छिन्न होगी वही एक जगह से दूसरी जगह गिरेगी, लुढ़केगी। हाँ, और आत्मा कैसा है? पूरा ठसाठस, वही एक ही है, सर्वत्र क्या था, सर्वत्र सर्वदा समम। हाँ, वो सर्वत्र है, सर्वदा है, समम है, वो तो एक रस है, भरपूर है ज्यों का त्यों। तो जाएगा कहाँ पर? आप कहो आकाश यहाँ से उड़ के यहाँ चला गया, बोले ना समझ, आकाश ना आता है ना जाता है। वो आकाश का भी अधिष्ठान अपना आत्मा, तो वो जाएगा कहाँ? ना वो धूम्र मार्ग से जाता है, ना वो प्रकाश के मार्ग से जाता है। आत्मा ना तो वो उत्तरायण ना किसी मार्ग से जाने वाले का नाम है जीव। वो जीव अपने कर्मों का संस्कार लेके जाता है। कौन? कर्म, कर्म ज्ञान,
वासना।
हाँ, कर्म ज्ञान वासना अंकिता। वासना अंकिता कहते हैं जैसे जैसे मुहर लगा देता है लिफाफे पर, पोस्ट पोस्टमैन वाला, उसने ठप्पा लगा दिया तो उसकी स्याही उस पर अंकित हो गई। ऐसे जितना हम कर्म करते जाते हैं उसकी स्याही चित्त पर अंकित। वो जीव अपने संस्कार को, अपने वासनाओं को लेके एक से दूसरे लोक में जीव जाता है। मैं तो ये जान गया कि मैं तो जीव ही नहीं हूँ, मैं तो आत्मा हूँ, मैं तो ब्रह्म हूँ, तो मेरा जाना कहाँ आना आना क्यों? ब्रह्मैक रूपम परमार्थ तत्व, मैं परमार्थ दृष्टि से ब्रह्म स्वरूप हूँ। देखो यहाँ पर साफ समझना, परमार्थ तत्व व्यवहार की दृष्टि से नहीं, परमार्थ तत्व परमार्थ की दृष्टि से। व्यवहार में भाई तो महात्मा को भी तो चलना पड़ेगा ना। हाँ, एक जगह से स्नान करना हो तो नदी के किनारे जाना पड़ेगा। सुखदेव भगवान भी एक जगह से दूसरी जगह, वो व्यवहार है। तत्व की दृष्टि से बोध क्या है कि नहीं, ना मेरा कहीं आना और ना मेरा कहीं जाना है। इस पर आने जाने वाले पर थोड़ा सा जो है भाष्य उपनिषद में है। हाँ बढ़िया, अगला श्लोक पढ़ते हैं। व्याप्य व्यापक निर्मुक्तम त्वमेका सफलो यदि प्रत्यक्षं च परोक्षं च ह्यात्मानं मन्यसे कथम। व्याप्य व्यापक निर्मुक्तम, हमारी आत्मा में अपने स्वरूप में व्याप्य व्यापक भाव नहीं है। व्याप्य व्यापक भाव इसमें नहीं है। इसको व्याप्य व्यापक भाव को जो समझने के लिए थोड़ा समझना, कई दृष्टांत देकर के समझा जा सकता है। जैसे एक दृष्टांत है कि एक आदमी के पास लोहे का इतना बड़ा गोला है, हाँ, लोहे की कोई चीज है, लट्टू है लोहे का, उसने आग में डाल दिया किसी कारण से, और थोड़ी देर के बाद में वो जल करके पूरा लाल हो गया, बिल्कुल लाल लाल, चम लाल अंगार जैसा दिख रहा है। अचानक उसका हाथ छू गया तो उसने कहा लोहे का गोला जला रहा है, लोहे का गोला जला। ये देखो, ये शब्द में थोड़ा सा कुछ कुछ गड़बड़ सड़बड़ है। हाँ अरे भाई, गर्मी वगैरह में हाँ छू जावे, तवा कितनी बार छू जाता होगा, कड़ाही आप लोगों का। हाँ आप, हमने पूछा क्या हो गया, कड़ाही से जल गए।
तवे से जल गए। सही शब्द है? क्यों क्यों सही नहीं है?
जलाना तो अग्नि का गुण है।
हाँ,
जला
याद आया। अब उपनिषद को यहाँ पर लगाओ तो मिलेगा, बिना उपनिषद लगाए नहीं। तेज का गुण क्या था? दग्धि, पत्री, प्रकाशक, याद आया ना? लोहित। वो अग्नि का गुण था जलाने वाला, पकाने वाला, प्रकाशित करने वाला, लाल रंग वाला। अच्छा, और अन्न का गुण क्या था? अन्न का भी विचार बताया था, गुरु,
गुरु स्थिर धारण और
गुरु स्थिर धारण और काले रंग का, है ना। तो वो जो तवे का वजन है वो पृथ्वी का है, वो पृथ्वी का है। जो अस्थिर रखा हुआ है वो पृथ्वी का है। वैसे पृथ्वी शीतल तत्व है। लोहा का स्वभाव है शीतलता, जब भी लोहा छुओगे ये देखो शीतल लग रहा है। हाँ, अब लोहा अलग है, जलाने वाली आग अलग है, लेकिन दोनों के एक हो जाने पर मिल गया तो वो अग्नि वाला गुण लोहे में आ गया, तो हम कह देते थे तवे से जल गया, जबकि तवा जला सकता नहीं और आग का कोई आकार होता नहीं। तो हुआ क्या कि लोहे के गोले में आग व्याप्त गई। समझ समझना चाहिए, लोहे के गोले में आग व्याप्त गई, इसको हम कहते हैं व्याप्त करना। अब लोहे के पूरे एक एक अंग में व्याप्त गई ना। क्या ऐसे ऐसे वो भगवान हमारे भीतर व्याप्त हैं? ऐसे वो परमात्मा हमारे, जब आप लोग सुनते हो कि हाँ वो परमात्मा कण कण में व्याप्त हैं, हाँ क्या ऐसे हैं? हाँ, क्योंकि अग्नि अलग और लोहा अलग, दोनों के मिश्रण से एक का गुण दूसरे में व्याप्त गया। क्या ऐसे अलग अलग हैं? बोले नहीं, ऐसा नहीं है। इसलिए कह रहे हैं व्याप व्यापक निर्मुक्त। फिर कैसे व्याप्त है महाराज? ऐसा नहीं तो कैसे व्याप्त है? मान लो जो श्रुति में कहा गया सब जगह पर सर्वगत है, सर्वव्यापक, कैसे व्याप्त है? तो कहा जैसे मूर्ति में पत्थर व्याप्त है, हाँ, जैसे घड़े में मिट्टी व्याप्त है, हाँ ठीक है ना। हाँ, अब क्या कहोगे, घड़ा अलग मिट्टी अलग और घड़े में मिट्टी व्याप्त, ऐसा कहोगे क्या? हाँ ना, जैसे घड़े में मिट्टी व्याप्त है, जैसे लहर में जल व्याप्त है, हाँ मतलब उसके अलावा दूसरा है ही नहीं। अब चूंकि हमारी नज़र समुद्र के किनारे खड़े हैं तो हमारी नज़र लहर को देख रही है, मैं तो देख रहा हूँ कितनी ऊंची लहर आ रही, देखो मजा आवेगा। तो बताने वाला बताता है लहर नाम की कोई चीज़ नहीं, इस पूरे लहर में जल ही जल व्याप्त है।
इस तरीके से व्याप्त को समझाया जाता है कि उस तत्व के अलावा कोई दूसरी चीज है ही नहीं। कभी ऐसा मत समझना कि जैसे लोहे का गोला होता है उस तरीके से व्याप्त नहीं है। व्याप्य व्यापक निर्मुक्तम। त्वमेका सफलो यदि, त्वम एकः, त्वम एकः, तुम एक ही हो, तुम एक ही तत्व हो। सफल, हाँ सब, हाँ, हाँ। जब अपना काम पूरा हो गया तो हमने कहा मैं तो सफल हो गया। हाँ, यही कहते हो ना, सफल हो गया, साधना शिविर सफल हो गया, हाँ हमारा अमुक कार्य आज सफल हो गया, चलो लड्डू बांटते हैं, हमारा ये काम सफल हो गया, हनुमान जी को लड्डू चढ़ाते हैं, सफल हो गया। सफल माने देखो अलग अलग शब्द करो, हाँ, सफल, हाँ सम्यक रूपेण अच्छी प्रकार से जब फल की प्राप्ति हो जावे तो उसका नाम होता है सफल। हाँ हाँ, अच्छी प्रकार से, साम सम्यक रूपेण अच्छी प्रकार से फल की प्राप्ति हो जाए। अच्छी प्रकार से माने जिस उद्देश्य से मैं चला था, जिस लक्ष्य को लेके चला था, जब वो फल मिल जावे तो हमारा कार्य है सफल है। हाँ, अब अब गहराई से समझना। जब हम कोई वस्तु का क्रय करने के लिए चले थे तो हमारे चित्त में क्या था कि इससे हमको सुख मिलेगा। जीव की दो इच्छा है ना, आत्यंतिक सुख की प्राप्ति और आत्यंतिक दुख की निवृत्ति। इच्छा तो यही दो ही है। फल की इच्छा तो यही है कि हमको सुख की प्राप्ति हो और दुख की निवृत्ति। अब हमारी एक गलत धारणा मन में हो गई कि अमुक वस्तु हमको मिल जावेगी तो हम सुखी हो जाएंगे, एक गलत धारणा हो गई, अविद्या। हम उस वस्तु को, हम वस्तु नहीं चाह रहे हैं, वस्तु से हम सुख चाह रहे हैं। हमेशा ध्यान रखना, क्योंकि जीव की चाह सुख की है, वस्तु की नहीं। ये धारणा बन गई कि ये वस्तु मिलेगी तो मैं सुखी हो जाऊंगा। हाँ, अब मैं दौड़ा दौड़ करके उस वस्तु को खरीद लाया। जब खरीद लाए तो आपने कह दिया जोर से मैं सफल हो गया, लेकिन खरीद लाए और घर पे लाए तो पता लगा वो टीवी चल ही नहीं रहा, कोई गड़बड़ी हो गई। अब मन कैसा होएगा? सफल हुए? हाँ, क्या हमारी बात लगता है समझ में नहीं आ रही कुछ, कि ज़्यादा ही आ रही समझ में? हाँ, या तो बिल्कुल नहीं आती तब आदमी शांत होता है, या पूरा समझ में आ जाती है तब भी आदमी शांत होता है। भाई सफल हुए क्या आप उस वस्तु को खरीद लाए तो? क्योंकि सफल माने उस जो चित्त में भाव था कि हमको सुख की प्राप्ति हो, वो सुख मिल जावे और अब आगे सुख की इच्छा ना रहे, ऐसा हुआ तो फिर सफल कहाँ हुए? हाँ, एक गाड़ी मिल जाए तो, हाँ बस शादी हो जाए तो मैं सफल हो जाऊंगा, बस महाराज बिटिया का विवाह हो जाए फिर भजन ही करूंगा और क्या काम है, सफलतम। बिटिया का विवाह हो जाए तो, लड़के का विवाह हो जाए तो, हाँ आप क्या समझ रहे हैं सफल हो जाएंगे? हाँ हाँ, वो वस्तु मिलेगी, वो घटना हो जाएगी, वो कार्य आपका हो जाएगा। कार्य होना अलग चीज है और सफलता होनी अलग। हाँ, हाँ, दोनों का अंतर समझना। तो वास्तव में सफल, असली फल तो कब होवेगा? जब आप अपनी आत्मा को जान लो, अपने परमात्मा को पहचान लिया, तब तब देवर्षि नारद कहते हैं यत् प्राप्य न किंचिद वांछति न शोचते न रमते नोत्साही भवति यच ज्ञात्वा मत्तो भवति स्तब्धो भवति आत्मा रामो भवति। हाँ? तब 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 कोई चाहिए फिर स, तभी सफल होंगे। सफलो बहुत बढ़िया शब्द है। हाँ, फल के सहित, असली फल के सहित, हाँ वो क्षणिक फल वाला नहीं। नहीं तो हर रोजे रोज लड्डू बांटते रहो, रोजे रोज रोते रहो, ये कोई जो है, हाँ सौ सौ जूते खाएं, तमाशा घुस के देखें क्या है यार तुम लोग। हाँ हाँ रोज रोज, हाँ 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 अखंड रामायण कर लेना। संपुट गुरुजी, अरे संपुट ले लो, प्रभु की कृपा भयो सब काजू, जन्म हमार सफल हो गया। हाँ, फिर उसके बाद कल क्या करना है? बोले कल दुश्मन को जो है सत्यानाश करूंगा। <laughs> बोलो हाँ, तो बताओ कहाँ से जो हो। हाँ, जन्म हमार सफल भा हाजू, वो तो कोई बिरला कह सकता है जो अपने स्वरूप तक पहुंच गया, अपनी आत्मा तक पहुंच गया, वो कह सकता है। हाँ, धन हो चाहे ना हो, वस्तु हो चाहे ना हो, सम्मान हो चाहे को लोग पागल कहें, अवधूत अघोर पगले कहा गया। उस स्थिति में जब स्वरूप तक पहुंच गया, असली सफलता तो तभी है।
तो क्या कार्य का कारण तक पहुंच जाना ही सफलता है? नहीं मान
हाँ, लेकिन मूल कारण तक, हाँ, क्योंकि हर कार्य का कारण हो रहा है।
मूल कारण।
अब घड़े का कारण खोजा हमने, मिट्टी, मिट्टी का घड़े का कारण खोजा, कुम्हार, कुम्हार को पकड़ लिया तो पूर्ण थोड़े हुआ।
मूल कारण की
मूल कारण, मूल कारण फिर वही सदैव सोमिदम अग्रे आसीत्।
बीज का फल पहुंच, बीज का फल तक पहुंच जाना।
हाँ, वहां तक, वहां तक ये नहीं। अब हाँ कार्य है हमारा, क्या हमने लड़की की शादी किया, बहुत बढ़िया, तो कार्य का कारण कौन? मैंने किया, यही तो। ये शरीर कार्य है, बहुत अच्छा, कारण कौन है इसका? हमारे पिताजी, है ना। तो नहीं, मूल कारण, अंतिम कारण, जिसके बाद फिर हाँ न किंचित वांछति, और कुछ रहे न, लास्ट। अभी तो हमारा लास्ट क्या, अभी तो हमारा तमाम बट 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 रखे हुए हैं। हाँ, ये हो जाए, ये हो जाए, वो हो जाए, लेकिन ये तो हो गया लेकिन इतना रह गया, ये तो हो गया लेकिन इतना रह गया। इदम अद्य मया लब्धम इदम प्राप्स्ये मनोरथम। सफल हो यदि, जो हो जाए, कोई बिरला हो सकता है, कोई बिरला, कोई अवधूत, कोई संत जो अपने स्वरूप में पहुंच गए। हाँ, प्रत्यक्षम चा परोक्षम चा, अरे फिर क्या प्रत्यक्ष, क्या परोक्ष, क्या अपरोक्ष, कुछ नहीं। क्यों? क्योंकि जो है सो है। हाँ, अस्तिता मात्रम, अस्तित्व मात्रम, मैं तो आत्मा से। ये महाराज महापुरुषों की अनुभूति है। अब ये सब बातें जल्दी, हमने पूरा बीजक पढ़ा, वो मंग, उनसे मंगाया था, जोगेंद्रानंद से हमने कहा ले आओ, तो करीब दो महीना हमने उसको पढ़ा। अभिलाष दास की जो है उस पर व्याख्या थी। हाँ, कभी कभी तो देख के लगता है कि मिलता जुलता ऐसा है। हाँ, अब उसको लोग उल्टी बासी कहें, सदुकड़ी भाषा कहें, लेकिन मिलता जुलता सा है। सब महापुरुषों की अनुभूति ऐसी। हाँ, चलो अगला श्लोक पढ़ लेते हैं। अगला श्लोक कारिका है, मांडुक की कारिका है, ज्यों का त्यों, जरा सा फर्क है बस। हाँ, अगला श्लोक मांडुक का उपनिषद का कारिका। अब जब समझो, जब कारिका के जैसे हो जाएगा तो कितना गंभीर हो जाएगा। हाँ, अद्वैतं केचिदिच्छन्ति द्वैतमिच्छन्ति चापरे समं तत्त्वं न विन्दन्ति द्वैताद्वैत विवर्जितम। देखो, हमारे वेदांत के ज्ञान को कहते हैं आखिरी मल्ल न्याय। हमारा वेदांत का नाम है आखिरी मल्ल न्याय। हाँ, नहीं समझे ना न्याय, आखिरी मल्ल। अखाड़ा बना, अखाड़े में कुश्ती हो रही है, हाँ, बड़ी भीड़ लगी, लोग देख रहे हैं। तो वहाँ दस रुपए की कुश्ती, दस रुपए इनाम वाला एक लड़का हाथ पकड़ के घुमाया जाता है, इससे लड़ो लड़ो, दस रुपया वाला, दस रुपया दस रुपया, कौन लड़ेगा, जीत जाएगा तो दस रुपया इनाम। उससे लड़ा, एक हार गया, दूसरा जीत गया, दस रुपया इनाम। फिर फिर उसके बाद फिर जो जीत गया उसका हाथ पकड़ के घुमाया जाएगा। अब इसको जो हरावेगा सौ रुपया सौ रुपया सौ रुपया सौ रुपया।
जो देखा होगा वही समझेगा, सब नहीं समझेंगे। हाँ, क्योंकि मैंने खूब, मैं कुश्ती भी किया था इसलिए मुझको पता है। हाँ, वो जीता हुआ हूँ एक आध बार, और कई बार पटकनी खाई है। हाँ, तो अब सौ रुपया की कुश्ती, सौ रुपया कुश्ती, एक आदमी खड़ा हुआ उसमें से, लेकिन जो सबसे मजबूत होता है बैठा रहता है चुपचाप, वो बैठा रहता है, वो जल्दी नहीं आता। फिर सौ रुपये की कुश्ती में एक आदमी आया, लड़ा और उसने पटक दिया, सौ रुपया इनाम मिला, लेकिन भाग नहीं सकता, वो उसको पकड़ के घुमाया जाएगा। हाँ, अब पाँच सौ रुपया की, पाँच सौ रुपये की कुश्ती, पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, इसको जो हरा हुआ पाँच सौ रुपया। अब उससे कोई लड़ लड़का लड़ गया, उसको हरा दिया। फिर अब हज़ार रुपये की, हज़ार रुपये, हज़ार रुपये, लेकिन बड़ा वाला पहलवान बैठा रहता है, आगे नहीं आता। जब सब खत्म हो गया, हाँ, पूरा का पूरा, अंत में, हाँ, जब अंत में जब देखा कि कोई नहीं आगे आ रहा है, सबसे बड़ी वाली बोली है पाँच हजार दस हजार की, अब कोई नहीं आगे आ रहा है, ये बहुत मजबूत पहलवान घूम रहा है, तो एक निकलता है उसमें से। हाँ, तो जो एक आखिर में निकलता है वो कहता है छोटे मोटे से क्या लड़के अपनी ताकत खराब करना। हाँ, क्या डब्ल्यू डब्ल्यू एफ नहीं देखे हो क्या? <laughs> हाँ, वो आखिरी वाला फिर निकलता है। हाँ, वो आखिरी वाला निकलता है और वो जो मजबूत था उसी को हरा दिया, पटक दिया और वो विजयी हो जाता था। इसका नाम है आखिरी मल्ल न्याय, आखिरी पहलवान। तो छोटी मोटी चीजों में क्या लड़ना है? हाँ? लड़ना तो कोई बड़े से लड़ना, हाँ हाँ, लड़ना तो छोटे मोटे से क्या लड़ना है, छोटे मोटे पहलवान। तो एक पहलवान आया, उसने कहा ए क्या चीज है? आत्मा द्रव्य है। हाँ, आत्मा द्रव्य के जैसे है, जड़ है। हाँ, किसने कहा?
न्याय
न्याय वैशेषिक।
हाँ देखा। हाँ, अब एक पहलवान ने कहा आत्मा द्रव्य है, ये पहलवान है। दूसरा वाला पहलवान आया, उसने कहा अगर द्रव्य है तो तुम जानते कैसे हो? जान रहे हो कि नहीं? श्रुति में पढ़ो, वेद में लिखा हुआ है, वेद में लिखा हुआ है कि आत्मा द्रव्य नहीं है, वो चेतन है, वो जानता भी है, वो देवता ने ईक्षण किया। ये कौन सा देव, कौन सा मल्ल आया? ये मल्ल आ गया आपका। हाँ, अब ये मत कह दो न्याय वैशेषिक के बाद सांख्य ही आता है, हाँ ना, ये नहीं। तो फिर आया योग दर्शन। योग दर्शन वो आत्मा को जड़ नहीं बल्कि चेतन मानेगा। हाँ, बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं। हाँ, तो ये जो चेतन आत्मा है वो कितने हैं?
हम बहुत सारे हैं, उसमें क्या, वो गाय के चेतन है, वो पशु का हाथी का चेतन है, स्त्री का चेतन है, पुरुष का चेतन है, बालक का चेतन है, तमाम पुरुष हैं, सबको अपना अपना ज्ञान मिटाना पड़ेगा। अच्छा, चेतन अनेक हैं, आत्मा अनेक है। तो तीसरा वाला पहलवान आया, हाँ है ना, उनके मत में आत्मा अलग अलग सबकी है। सब देखो, अब देखो, एक ने दूसरे को काट दिया, दूसरे ने तीसरे को काट दिया, तीसरे ने चौथे को गलत कह दिया। जब आखिर वाला आएगा तो उससे हमारा वेदांत सामने आएगा, पर फिर वेदांत आएगा कि हाँ अब आओ मैं तुमसे बात कर लेता हूं। शुरुआत में क्या अपनी शक्ति का जाया करना, आखिर की बात है। तो अंतिम में क्या आया, एक ने कहा देखो चार तरीके से निर्णय हमने कर लिया है, चार तरीके से निर्णय कर लिया है, सृष्टि की सत्ता नहीं हो सकती। इसको कहते हैं चतुष्कोटि न्याय। चतुष्कोटि न्याय से पक्का कर लिया है। कौन सा निर्णय किया है? सत से सत से सत की उत्पत्ति हो नहीं सकती, क्योंकि सत से सत की उत्पत्ति कहोगे तो क्या बात हुई, पहले भी सत था अभी भी सत है, तो क्या उत्पत्ति फिर हो नहीं सकती। तो सत से असत की उत्पत्ति संभव कैसे? असत माने जो तीनों कालों में है ही नहीं, फिर पैदा क्या हुआ? दो कोटि किनारे। फिर असत से सत की उत्पत्ति संभव नहीं है, कभी बंध्या पुत्र नहीं हो सकता, असत से सत की उत्पत्ति नहीं होती। फिर अंतिम, हाँ, असत से असत की उत्पत्ति कहोगे तो पैदा ही क्या हुआ, बोल क्यों रहे हो जमा खर्च, पहले भी नहीं था अभी भी नहीं। इसका नाम है चतुष्कोटि। ऐसे मत समझ लेना, बहुत इस पर चिंतन है। ये मूल मूल आधार है बौद्ध दर्शन का और हमारे वेदांत के विचार का। ये चतुष्कोटि में से तीन कोटि को भगवान भाष्यकार ने स्वीकार कर लिया। हाँ, तीन चीज को भगवान ने, भाष्यकार ने स्वीकार किया ज्यों का त्यों। इसीलिए कभी कभी आप लोग सुनोगे इतिहासकार लोग भगवान शंकराचार्य को कहते हैं प्रच्छन्न बौद्ध, क्योंकि ये बौद्ध का मत है। और बौद्धों में एक महान पुरुष थे, बहुत महान महाराज, उनकी एक लाइन नहीं समझ में आएगी हम लोगों को। जल्दी कोई कमेंट्स नहीं करना चाहिए किसी महापुरुषों पर, चाहे हमारे मत के हों चाहे ना हो, मैं तो कभी नहीं करता। आप समझो तो ऐसे हमारे महापुरुषों के बारे में कभी, क्योंकि ऐसे महापुरुषों की एक लाइन समझ में नहीं आती। आचार्य नागार्जुन उनका नाम था, बौद्ध दर्शन के आचार्य नागार्जुन, और उनका मत था शून्यवाद। सभी आचार्य, सभी बौद्धों का नहीं था, नागार्जुन का मत। और उन्होंने एक चार तरीका बताया, चारों प्रकार से सृष्टि की उत्पत्ति संभव नहीं दिखाई पड़ती। याद है अपनी उपनिषद में भी आया था, कुतस्तु खल सौम्य, असत से कोई चीज कैसे पैदा हो सकती है, आया ना भी। हाँ, तो असत से सत कैसे पैदा हो सकता है?
तो इसलिए तो वहां पर इस तीन मत को तीन मत को भगवान भास्कर ने स्वीकार किया। तो मेरा जो मतलब है कि आखिरी मल्ल न्याय, आखिरी मल्ल न्याय में छोटी मोटी चर्चा में मैं समय नहीं गंवाऊंगा। जब कोई बड़ी बात होगी तब वेदांत सामने आता है। एक ने कहा द्वैत है, दो सत्ता है, दूसरे ने कहा नहीं नहीं अद्वैत है। बोले अरे भैया तुम दोनों अपना अपना तर्क दो। उसने कहा द्वैत है, हाँ बहुत बढ़िया। उसने कहा नहीं नहीं तुम गलत हो, मैं कहता हूं द्वैत है, बहुत बढ़िया, तुम दोनों तय कर लो आपस में क्या है। महाराज आप क्या कहते हो? उन्होंने कहा भैया तेरे द्वैत के मत का, तेरे अद्वैत के मत का, तू दोनों के मत का मैं अधिष्ठान हूं। <laughs> दोनों के विचार का मैं अधिष्ठान हूं। क्यों? क्योंकि अगर तू चेतन है तो कह रहा है ना द्वैत हूं, जिंदा है तो कह रहा है ना, तू चेतन है तो कह रहा है ना कि मैं द्वैत हूं, तो द्वैत और अद्वैत दोनों का मैं अधिष्ठान हूं, जन्म मृत्यु दोनों का अधिष्ठान हूं। हाँ, अब थोड़ा समझना इस बात। द्वैत अद्वैतम केचिद इच्छन्ति, जमा दूंगा, पक्का कर दूंगा, अद्वैत है, लड़ूंगा, मारूंगा तलवार लेकर के, अद्वैत मानता क्यों नहीं तू? दूसरे ने कहा द्वैत है, मारूंगा तुझको। बोले भैया तुम दोनों का मूल शक्ति देने वाला तो मैं, काय के लिए लड़ना, क्यों लड़ना? अद्वैतम केचिद इच्छन्ति द्वैतम इच्छन्ति चा अपरे। भैया जो देखो, जो अद्वैत का बोध है ना, वो परमार्थ दृष्टि से है, परमार्थ तत्व में, लड़ने के लिए नहीं है। हाँ, इसीलिए हमारे जितने ब्रह्मवेत्ता लोग हुए ना, उनके बहुत ज़्यादा आश्रम जल्दी नहीं चल पाते थे, बहुत ज़्यादा उनको लोग जान भी नहीं पाते थे, क्योंकि किसके पास अपने मत को पक्का कराने के लिए जाएं, मैं तो आत्मा हूँ। अपने ऐसा वर्णन आया है। हाँ, वो तैत्तिरीय श्रुति याद आई, तैत्तिरीय उपनिषद में बता दिया, तपसा ब्रह्म विजिज्ञासस्व, हे शिष्य तपस्या करो तो ब्रह्म को जान जाओगे। वो गया, उसने जान गया, हाँ हाँ मैं ब्रह्म हूं, जान गया। आया गुरुजी जान गए ब्रह्म, किसको जाना? अन्न अन्ना देव खल्लुमानि भूतानि जायन्ते अन्नेन जातानि, अन्न से पैदा हुआ, अन्न से पला बढ़ा, अन्न में मिल जाऊंगा, ये शरीर ही ब्रह्म है। गुरुजी ने कहा अभी जरा सा जाना, तपसा, फिर से फिर गया, फिर तपस्या मनन, तपस्या माने मनन चिंतन, फिर से मनन चिंतन किया, फिर दौड़ा आया,
हाँ जान गया गुरुजी, अद्वैत है, अद्वैत है, जान गया। क्या जान गए? हाँ, प्राण ही सत्य है, प्राणाद्य खल्लिमानि भूतानि, प्राण से सब पैदा हुआ, प्राण से चल रहा है, प्राण में लीन, प्राण ही सब कुछ है। बोले अभी तुमने जरा सा जाना, फिर से तपस्या करो। फिर गया तपस्या करने, फिर आया चिल्लाते हुए, जान गया जान गया, विजज्ञो इति। क्या जान गए? बोले मन ही ब्रह्म है। बोले अभी और तपस्या करो। फिर गया, फिर चिंतन किया, फिर आया, जान गया जान गया, अब क्या जाने हो? बोले विज्ञान ही विज्ञान ही ब्रह्म है। उसके बाद महाराज फिर गया,
जब फिर गया जंगल में, गुरुजी ने भगा दिया, जा अभी तपस्या कर। फिर जब असल में जान गया तो आए नहीं गुरुजी के पास बताने को। <laughs> हाँ, फिर काहे के लिए आना, किसको बताऊं? तो वहां जंगल में बैठ के गीत गाता है। हाँ हाँ, याद आया सोमनाथ में, हाँ सोमनाथ में पढ़ा था, जंगल में अपने आनंद में गीत। फिर गुरुजी के पास नहीं आया कि चलो बताऊं कि मैं जान गया अद्वैत हूं कि द्वैत हूं, क्या तो गाता है हा हू हा। ये हमारी शाखा का उपनिषद है, तुम्हारी शाखा का उपनिषद तैत्तिरीय उपनिषद, हम लोग तैत्तिरीय शाखा के हैं। हाँ, तो गीत गाता है महाराज। फिर कौन बताने जावे, अभी सर्टिफिकेट चाहिए कि हाँ मैं जान गया हूँ पक्का। विश्वविद्यालय में एक सर्टिफिकेट दे दिया जाता है, आदमी लिए उसको घुमाता रहता है।
दर्शन शास्त्र में पी एच डी, दर्शन शास्त्र
हाँ हाँ, अब अब देखो व्यवहार अपनी जगह पर, परमार्थ अपनी जगह पर, बड़ा वैराग्य चढ़ा। हाँ, हम लोग कम से कम मैं अपनी बात कहूँ, पूरी फाइल थी डिग्रियों की, इसकी उसकी उसकी, सब लोग संभाल के रखे होंगे। हाँ, नौकरी मिलने के बाद काम आती होती नहीं, हाँ, लेकिन संभाल के सब रखते। जब थोड़ा सा वेदांत वेदांत पढ़ लिया महाराज, एक समय पर सारी डिग्री वगैरह फाड़ फोड़ के जला दिए, पूरी फाइल अपनी मेरी। और उसके बाद जब लखनऊ में खाता खुलवाना पड़ा पासपोर्ट के लिए, डेट ऑफ बर्थ, अब उस समय जोश चढ़ा, फाड़ फोड़ दिया, ठीक है वो अलग बात है। तो यहाँ कोई जो ज्ञान हो जाएगा उसकी डिग्री थोड़े चाहिए हमको, किसको बताने जाना। तो अद्वैत वाला दूसरे से लड़ता नहीं। हाँ, अद्वैतम केचिद इच्छन्ति द्वैतम इच्छन्ति क्या करे, बस कुछ भी नहीं, मस्त रहो, अपने स्वरूप में रहो।
ओ, इलाहाबाद के मेला में जहाँ हम थे, हमारे पंडाल के बगल में दूसरा पंडाल था। पाँच छः साल पहले की बात है, छः सात साल हो गया, याद आया? हाँ, वो तो उसमें घोषणा माइक पर शाम को बोला जाता था, जीव अलग है, ईश्वर अलग है, द्वैत ही सत्य है। ऐसे रोज सुनने को मिलता था माइक पर से। हाँ होगा, ठीक है, द्वैत होगा, कोई बात नहीं, भगवान अलग हैं, आप भगवान की उपासना करो, इतना ही समझ के अहंकार से मुक्त हो जाओ। चलो प्रभु सब करने वाले अहंकार से मुक्त हो जाओ, हमको क्या। नहीं नहीं, तीसरा बगल वाला, नहीं नहीं अद्वैत है। अरे भैया जब अद्वैत है तो सब में आत्मा है, तो काहे के लिए किसी से लड़ाई झगड़ा? हाँ, सब में आत्मा है, तुम इसी तरीके से समझ करके मुक्त हो जाओ। हम ना तुमसे लड़ते हैं और ना तुमसे लड़ते हैं। समम तत्वम न विन्दन्ति, जो समत तत्व को अपनी आत्मस्वरूप को नहीं जानता वही ये सब लड़ता झगड़ता है। नहीं तो ना द्वैत का आग्रह ना अद्वैत का, ये सब आग्रह समाप्त हो जाता है अपने स्वरूप के बोध में। इसलिए सबसे बढ़िया अपने स्वरूप को जानो, मुक्त हो जाओ। श्वेतादिवर्णरहितं शब्दादिगुणवर्जितं कथयन्ति कथं तत्त्वं मनोवाचाम अगोचरम। एक दिन शायद हम चर्चा कर रहे थे कि हम जब बात करते हैं तो बात करने में कुछ आधार लेते हैं, रूप का, गुण का, क्रिया का और संबंध का। याद आया ना? हाँ, इसका रूप कैसा है उसकी बात आधार लेके चर्चा करेंगे। एक उसके गुण कैसे हैं उसका आधार लेके चर्चा करेंगे। उसका कार्य कैसा है उसको लेके चर्चा करेंगे। ये रसोईया है कि ड्राइवर है, हाँ? उस, उसके तरीका यही होता है। वो जो अपना आत्मा है श्वेतादि वर्ण रहितम, उसका कोई रंग नहीं है, ना कोई रूप है ना कोई रंग है। आप कैसे चर्चा करोगे? हाँ, ना उसमें कोई गुण है ना क्रिया है, कैसे चर्चा करोगे? वो निर्गुण है, निष्क्रिय। हाँ, अगर गुण होता तो मैं उसको बताता। पूछने वाला कह रहा है नहीं नहीं आत्मा को बताओ। हम कहते हैं आत्मा तक कैसे पहुंचोगे, मैं उपाय बताता हूं, रास्ता बताता हूं आत्मा को जानने। वो कहता है नहीं नहीं आत्मा को बताओ, आत्मा को बताओ, आत्मा आत्मा कैसी। हम कह रहे रास्ता बता रहा हूं, जप करो, तप करो, स्वाध्याय करो, सत्संग करो। वो कहता है रास्ता नहीं, आत्मा को बताओ। तुम कहते हैं भैया आत्मा को बताया नहीं जा सकता, रास्ता बताया जा सकता है। हमारे पास रास्ता बताने का उपाय कैसे?
इमरती का स्वाद कैसा होता है? कैसा होता है? हाँ, मीठा कैसा होता है?
जलेबी के
जलेबी कैसी होती है?
इमरती की जैसी।
<laughs> हम हमको समझाओ ना, हमको नहीं समझ में आ रहा है भाई। फिर परमहंस ने कहानी सुनाई थी, याद आया?
बकुले जैसे।
परमहंस का उपदेश दो पुस्तक में, रामकृष्ण वचनामृतम, रामकृष्ण मठ से प्रकाशित है, रामकृष्ण वचना, यही है ना शायद पुस्तक में, रामकृष्ण। उसमें छोटी छोटी छोटे परमहंस छोटे छोटे दृष्टांत से समझाया करते थे, छोटे छोटे दृष्टांत से बड़ी बात समझाते थे। हाँ, एक जो है बचपन का सूरदास, कभी उसकी आंख से उसने देखा नहीं था। हाँ, वो कहीं निमंत्रण में चला गया, भंडारे में किसी के साथ में, यही दृष्टांत है, भंडारे में चला गया अपने एक हाँ साथ में, बगल में बैठे और उसके पत्तल में खीर आई। अपने उससे पूछा खीर क्या है? उसने कहा खीर है तस्मई। आज हम लोग खा के आए इसलिए बता रहे हैं आपको। तो अब तस तस्मई खीर है, वो बेचारा कभी खीर खाए नहीं था। पूछा खीर कैसी होती है? बोले दूध से बनती है। दूध कभी देखा नहीं था क्योंकि सूरदास, दूध कैसा होता है? बकुले के पंख जैसा होता है। <laughs> अब पूछ लिया बकुला कैसे होता है? अब बकुला भी तो नहीं देखा, वो सूरदास कैसे जाने बकुला कैसे होता है? तब इस बगल वाले ने कहा अब ऐसे बताते बताते तो मुश्किल हो जाएगा। उसने कहा सूर्य हाथ लाते रखना, क्योंकि सूरदास हाथ ऐसे पकड़ के ऐसे ऐसे टटोल के देखते हैं, हा? हाथ ला, अपना हाथ ऐसे किया, देख ऐसे होता है बकुला। <laughs> बकुला ऐसे होता है। वो ऐसे हाथ से ऐसे टटोल के देख, अच्छा ऐसे होता है बकुला। आ, बोले हाँ ऐसे होता है बकुला। बोले ऐसे बकुले से खीर बनी फिर तो ये कैसे चलेगा, गले में कैसे जाएगी, ये खीर मैं नहीं खा सकता। <laughs> अब कैसे बताओगे भाई? हाँ, जिसमें रूप होवेगा, जिसमें गुण होवेगा, जिसमें क्रिया होवेगी, जिसका रंग होवेगा, उसी की तो चर्चा करोगे, उसमें है ही नहीं तो कैसे चर्चा करोगे? तब कहते हैं मनोवाचा अगोचरम, वाणी और मन के वो परे। क्यों क्यों मान वाणी और मन से परे है? क्योंकि वो रूप गुण क्रिया संबंध से रहित है। श्वेतादि वर्ण रहितम, हाँ, अगला शब्दादि गुण वर्जितम, उसमें ना शब्द है, ना स्पर्श है, ना रूप है, ना रस है, ना गंध है, कैसे जानोगे? कई कथयंती, तुम कह रहे हो हमको बताओ, साफ साफ बताओ आत्मा के बारे में, कैसे बताऊं? उपाय बता दूंगा, उपाय बता दूंगा, अनुभव कर लो, इस रास्ते पे चलो तुम भी पहुंच जाओगे, ऐसा करो तुम भी पहुंच जाओगे। वैसे अनुभव कभी बताया नहीं जा सकता, अनुभव को कभी बताया नहीं जा सकता। हाँ? कैलाश कैसा है बताओ निरंजन। हाँ, जितना बताते जाओगे मैं सब काटता जाऊंगा। कैसा है कैलाश, कैसा है? एक पहाड़ की चोटी है। पहाड़ की चोटी कैसे होती है? जमा नहीं कुछ, पहाड़ की चोटियां तो बहुत सारी होती हैं, पहाड़ की चोटियां तो पूरा का पूरा ऋषिकेश के ऊपर शुरू हो जाती है। कैसा होता है?
गोल गोल चोटी।
जिस पे कोई पेड़ नहीं होता वो भी बहुत सारी होती हैं। केदारनाथ के ऊपर जाओ तो पूरा का पूरा नंगा पहाड़, इसीलिए वहाँ ऑक्सीजन की कमी है। हाँ, जमुनोत्री जाओगे तो ऑक्सीजन की कमी नहीं, क्योंकि खूब पेड़ है। केदारनाथ की चढ़ाई में थोड़ा सांस की ही तकलीफ होती है, क्योंकि वहाँ पर नंगे पहाड़ हैं, वहाँ पेड़ नहीं है। ऐसा कैसे समझाओ, कैसे बताओ? तो आप कहोगे मैं रास्ता बताता हूँ, चले जाओ, खुद देख लो। हाँ, तो तो कोई भी अनुभव हो, आप ताजमहल देख के आओ, आप अनुभव का वर्णन कर नहीं सकते हो, इतना कह सकते हो रास्ता बता दूं, आप जाके देखो, रास्ता बता देता हूं, जाके देखो। हाँ, रास्ते का वर्णन हो सकता है। सारे वेद उपनिषद हमको रास्ता बता रहे हैं, आप पहुंच जाओगे तब जो अनुभव होगा आपका द्वितीय अनुभव होगा। हम आत्मा को नहीं बता रहे हैं, आत्मा का उपदेश नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आत्मा वाणी और मन के परे है। हम रास्ता बता रहे हैं, उपाय बता रहे हैं, ये बता रहे हैं कि आपका सारा दुख दूर हो जाएगा, आपके हृदय में एक आनंद होगा, आप अपनी महिमा में रहोगे। अस्य महिमा नाहा, ये महिमा होती है इसकी, इसलिए चलो। हाँ, अगला श्लोक, एक श्लोक और पढ़ते हैं। यदा नृतमिदं सर्वं देहादि गगनोपमं तदा हि ब्रह्म संवेत्ति न ते द्वैत परंपरा। ये जो आपको दिखाई पड़ रहा है, ये सही दिखाई पड़ रहा है कि झूठ? पेड़ दिखाई पड़ रहा है, पशु पक्षी दिखाई पड़ रहे हैं, गौरैया बोल रही है, चिड़िया चहक रही है, ये सही सही इसको समझ रहे हो कि झूठ?
तो फिर आप अज्ञानी। अगर ये सही समझते हो तो अज्ञानी, और झूठ समझते हो तो ज्ञानी। बस दो लाइन में, दो लाइन में यदा अनृतम इदम सर्वम, जब आप इस सब को झूठा समझ लेते हो, कैसे सब का सब आकाश की नीलापन के जैसे, देह भी उसी में, शरीर को भी, शरीर से लेकर के पशु पक्षी देवता दैत्य सबको अगर आप आकाश के नीलेपन के जैसे झूठा समझते हो तब तुम ज्ञानी हो, ब्रह्म को जानने वाले हो। और जब तुम द्वैत को देखते हो, नहीं मैं अलग, देवता अलग, पशु अलग, और ये सब तो अलग अलग, तुमको सत्यत्व की बुद्धि है तो तुम अज्ञानी। जगत को सत्य समझना अज्ञान और जगत को मिथ्या समझना यही क्या, ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या आ गया ना, ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या, जीवो ब्रह्मैव ना परा। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम।